हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। ये वीडियो कोई ट्यूटोरियल वीडियो जैसी नहीं है, इट्स ए Class, थोड़ी लंबी है, पर अगर आपने ये Class पूरी देख ली और समझ ली तो आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, और स्पेशली Beginners को। इस Class में मैं बात करूंगा शेप्स की, Proportions, पर्सपेक्टिव और जेस्चर्स। और अगर आपने ये चारों चीज़ें सीख ली और इसको कंबाइन कर लिया तो आप कोई भी हेड ड्रॉ कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी angle में हो, किसी भी डायरेक्शन में हो। मुझे पर्सनली हेड ड्रॉ करना काफ़ी पसंद है और चाहे मैं कोई भी स्टाइल यूज़ कर रहा हूँ, चाहे कोई भी मीडियम यूज़ कर रहा हूँ, जो मैं बेसिक नॉलेज यूज़ करता हूँ ड्रॉ करने के लिए heads, वो सारी नॉलेज आपको इस Class से मिल जाएगी। तो आपको एक वीडियो पूरा देखना है, अंत तक देखना है, ताकि आप अच्छे से समझ सकें। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की Class को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम heads को सिंप्लीफाई कर देते हैं कि एक्चुअल में वो हेड दिखता कैसे है, होता कैसे है। तो इसको समझने के लिए हम इसको शेप्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक सर्कल ड्रॉ करूंगा और उसके नीचे एक स्क्वायर ड्रॉ करूंगा। मैंने जो स्क्वायर का साइड रखा है वो, अ, सर्कल के डायमीटर जितना रखा है, तो बहुत ही रफ है ये, ऊपर नीचे हो सकता है, उसमें कोई इशू नहीं है। तो एक सिंपल सर्कल और एक स्क्वायर, क्योंकि हमारा हेड टू डी नहीं होता, वो थ्री डी होता है, तो इस सर्कल को हम एक स्फेयर की तरह बना सकते हैं। इसको मैं शेड कर देता हूँ तो ये एक स्फेयर जैसा लगेगा। और हमारे हेड की शेप बिल्कुल एक बॉल की तरह नहीं होती, स्फेयर नहीं होती। तो साइड से मैं यहाँ से पोर्शन काट देता हूँ कुछ, और देखिए मैंने स्फेयर का पोर्शन काट दिया है ताकि वो और ज़्यादा हेड की शेप ले सके। तो अब मैं जो नीचे स्क्वायर मैंने ड्रॉ किया था पहले, तो उसकी शेप को भी थोड़ा हमें एडजस्ट करना पड़ेगा। तो जो ऊपर से हमने काटा था पोर्शन, उसी को मैं नीचे लेके आ रहा हूँ। तो हम स्क्वायर का ये पोर्शन भी काट देंगे। तो ये आप देख सकते हैं जॉ की शेप का ले रहा है, ये जॉ की शेप ऐसी होती है हमारे। तो हम, हमारा जो स्क्वायर का शेप है वो भी जॉ जैसा दिख रहा है अब। तो हम दोनों शेप को कंबाइन कर सकते हैं, तो देखते हैं क्या बनता है। और जो आप ये मिडल में शेप्स देख रहे हैं, उन दोनों शेप्स को कंबाइन करके अगर हम ड्रॉ करेंगे तो वो हेड जैसी शेप लेगा वो। आप देख सकते हैं कितनी सिंपल शेप्स हैं और इनको कंबाइन करके हम हेड ड्रॉ कर सकते हैं। ये जो मैं लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं कर्व्ड लाइन है, एकदम स्ट्रेट लाइन नहीं है। और यहाँ पर आईब्रोज इंडिकेट करने के लिए हेल्पफुल रहेगा। और आप देख सकते हैं जो टेम्पल एरिया होता है जहाँ पे ईयर होते हैं, तो उसको भी मैं हाफ में डिवाइड कर रहा हूँ और नीचे ये जुड़ जाएगा जॉ लाइन के साथ। तो ऐसे सिंपल हम शेड कर सकते हैं। तो शेड करने का पर्पज़ ये है ताकि आपको दिखे ये फ्लैट है।
और बीच से मैंने डिवाइड कर दिया है क्योंकि दोनों साइड हमारे सिमिट्री होती है फेस पे। और सिमिलरली हम एक फ्रंट फेसिंग फेस भी बना सकते हैं जो सामने देख रहा है, तो उसी के लिए भी मैं सिंपली एक सर्कल ड्रॉ करके उसको डिवाइड कर दूंगा चार पार्ट में। और नीचे मैं स्क्वायर ही बना रहा हूँ, पर स्क्वायर पूरा नहीं बना रहा, साइड उसके कटे हुए हैं नीचे के साइड। तो इस तरह कोई अगर फेस सामने देख रहा है तो उसकी शेप्स को समझ सकते हैं आप एक सर्कल और स्क्वायर ड्रॉ करके। और हम एक साइड फेसिंग फेस ड्रॉ करते हैं जो PROFILE VIEW होता है, तो उसके लिए भी मैं एक सिंपल सर्कल ड्रॉ कर रहा हूँ। और ये जो ऊपर हमने काटा था, अ, स्फेयर का हिस्सा, वो है ये, इसको भी मैं हाफ में डिवाइड कर दूंगा। और आप देख सकते हैं कैसे मैं जॉ लाइन के लिए एक ट्रायंगल जैसी शेप में ड्रॉ कर रहा हूँ। और ये सर्कल को हाफ में डिवाइड कर दिया है ताकि हमें ब्रो लाइन मिल सके। और आप देख सकते हैं कितना सिंपल है ये ड्रॉ करना। ये देखिए मैंने सर्कल ड्रॉ किया, एक नीचे लाइन, फिर एक angle में लाइन। तो PROFILE VIEW बनाना सबसे इजी है। तो आपको शेप्स का ध्यान देना है, अ, शेप्स में देखनी है चीज़ों को ताकि आप सिंप्लीफाई कर सकें और ईजिली ड्रॉ कर सकें। तो शेप्स बहुत इंपॉर्टेंट है कॉम्प्लेक्स चीज़ों को ईजी बनाने के लिए। और अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जो है Proportions। तो सबसे पहले मैं एक सर्कल ड्रॉ करूंगा और उसको मैं चार पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगा। और मैं इसके अंदर एक स्क्वायर ड्रॉ करूंगा और स्क्वायर के जो एजेस हैं वो सर्कल से मिलने चाहिए। और स्क्वायर की लेंथ की हाफ जितना मैं नीचे एक सेमी सर्कल जैसा ड्रॉ करूंगा, जो कि हमारा चिन बनेगा। तो आप देख सकते हैं तीन पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है। हमारी जो आइज़ होती हैं तो हमारे जो पूरे फेस के बीचों बीच होती हैं, तो हम पूरे हेड को हाफ में डिवाइड कर देंगे तो हमें आइज़ की पोजीशन का पता चलेगा फेस पे। और मैं इस लाइन को अगर, अ, फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दूं तो मुझे हॉरिजॉन्टली पता चल जाएगा कि प्लेसमेंट कहाँ करनी है। और मैं नीचे देखिए वर्टिकल लाइन एक्सटेंड कर रहा हूँ, उससे मुझे नोज़ की पोजीशन का पता चल जाएगा। और जो नीचे वाला वन थर्ड पार्ट है उसको अगर मैं हाफ में डिवाइड करूँ तो मुझे लिप्स का पता चल जाएगा कि लिप्स कहाँ पर पोजीशन करनी है मुझे। आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके facial Proportions का डिटेल ट्यूटोरियल देख सकते हैं, जिसमें मैंने सिर्फ facial Proportions की बात की है। तो अभी मैं एक PROFILE VIEW में फेस ड्रॉ करने वाला हूँ और उसके Proportions देखते हैं, उसके Proportions कैसे हैं। तो आप देख सकते हैं साइड फेसिंग अगर फेस होता है आपका तो उसके Proportions भी सेम ही होंगे फ्रंट फेसिंग जो फेस होता है उसी के जैसा। तो अभी हम थ्री फोर्थ क्वार्टर व्यू में हम बना लेते हैं फेस, और उसके, अ, facial Proportions भी सेम ही होंगे। आप देख सकते हैं मैं सेम ही लाइन ड्रॉ करूँगा अभी facial Proportions के लिए।
ये देखिए, ये ब्रो लाइन, ये नोज़ लाइन और ये लिप्स इंडिकेट करने के लिए चिन लाइन और ये हेयर लाइन। मैंने जो यहाँ पे मेथड यूज़ किया है उसको Loomis Method कहते हैं facial Proportions के लिए। और यहाँ पे मैं फेशियल फीचर्स ऐड कर रहा हूँ PROFILE व्यू में। आप देख सकते हैं कितना सिंपल हो जाता है हमारे लिए फेस ड्रॉ करना, अगर हमें अच्छे से पता है कि Proportions क्या है फेस के। अगर आप 3/4 क्वार्टर व्यू में फेशियल फीचर्स ऐड कर रहे हैं जैसे कि आईज, नोज, लिप्स, और आपने सब कुछ Proportions के अकॉर्डिंग ही ड्रॉ किया है, पर फिर भी आपकी गलतियां हो सकती हैं फेस पे अगर आप पर्सपेक्टिव को ध्यान में ना रखें। अगर आप Proportions लाइन को एक्सटेंड कर दें 3/4 क्वार्टर व्यू में तो एक बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। और आप देख सकते हैं जो लाइंस दिख रही हैं वो 2 पॉइंट पर्सपेक्टिव में हमें देखने को मिल रही है। तो ये लाइंस जो हैं ऐसा लगता है कि किसी पॉइंट पर जाके मिल जाएंगी। मैं आपको एक एग्जांपल से समझा के दिखाता हूँ कैसे आपको बॉक्स ड्रॉ करना है और कैसे समझना है पर्सपेक्टिव को। तो सबसे पहले हम एक बॉक्स ड्रॉ करते हैं और इस पॉइंट पे आने से पहले, पर्सपेक्टिव वाले पॉइंट पे आने से पहले आपके जो शेप्स और Proportions का जो पॉइंट है वो अच्छे से क्लियर होने चाहिए, तो उसकी अच्छे से आप प्रैक्टिस कर लेना। और आप देख सकते हैं नीचे से ये जो लाइंस है वो किस डायरेक्शन में जा रही है। और इसको मैं, जैसे मैंने Proportions वाली लाइन बनाई थी तो वैसे ही मैं इसको 3 पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगा। और अब हम इसके अंदर हेड ड्रॉ कर सकते हैं। तो मैं हेड ड्रॉ करने के लिए वही सिंपल मैं सर्कल ड्रॉ करने वाला हूँ। और आप देख सकते हैं ये आईब्रो लाइन है और इसके नीचे आईज प्लेस होंगी और फिर नोज़ और फिर चिन। तो आप देख सकते हैं कि मैंने बॉक्स के अंदर हेड ड्रॉ किया है। और हेड ड्रॉ करने के लिए आपको पर्सपेक्टिव का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि ये जो लाइंस हैं ये पैरेलल होती हैं और आप अगर 3/4 क्वार्टर व्यू में देख रहे हैं हेड को तो वो बॉक्स जैसे स्ट्रक्चर में ही दिखेगा आपको, जैसे जैसे आप देख सकते हैं अभी। आपको और अच्छे से समझाने के लिए मैं एक और एग्जांपल आपको दिखाता हूँ। ये देखिए 2 पॉइंट पर्सपेक्टिव मैंने ड्रॉ किया है और ये जो बॉक्स मैंने ड्रॉ किया है वो 2 पॉइंट पर्सपेक्टिव में है और इसके अंदर मैं एक फेस ड्रॉ करूँगा। तो अब आपको समझ में आएगा कि पर्सपेक्टिव कैसे काम करता है जब हम फेस ड्रॉ करते हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं ये आईब्रो वाली लाइन है और इसके नीचे हम आईज ड्रॉ करेंगे। तो आप देख सकते हैं एक आई तो मैं छोटी बना रहा हूँ लेफ्ट वाली, और राइट वाली आई मैं बड़ी बना रहा हूँ। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि ये हेड हमें पर्सपेक्टिव में देखना है। तो पर्सपेक्टिव में जो आपके सामने चीज़ होती है वो आपको बड़ी नज़र आती है और जो आपकी आंखों के दूर होती है वो आपको छोटी नज़र आती है। तो आपको हेड ड्रॉ करते हुए भी इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा।
आपको डायरेक्शन देखनी है, ये देखिए यहाँ वाली जो Proportions लाइन है वो एक पॉइंट पे जाके ऐसा लग रहा है कि एक पॉइंट पे जाके मिल जाएंगी। तो ये हमने टू पॉइंट पर्सपेक्टिव में हेड ड्रॉ किया है। तो सिमिलरली हम और भी हेड ड्रॉ कर सकते हैं, पर आपको जो है Proportions लाइन को पर्सपेक्टिव में देखना पड़ेगा। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा जेस्चर्स। और अगर आप शेप्स, Proportions और पर्सपेक्टिव को समझ गए हैं तो हम सिंपली जेस्चर से किसी भी angle में फेस ड्रॉ कर सकते हैं। मैं दिखाता हूँ आपको कैसे। अगर आप एक सिंपली प्लस साइन ड्रॉ करते हैं और जो वर्टिकल लाइन है उसको थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं नीचे की तरफ, तो आपको बस इतनी से ही समझ में आ जाएगा कि हमारा जो हेड है वो किस डायरेक्शन में देख रहा है। और मैं इस हेड को बॉक्स के अंदर ड्रॉ करने वाला हूँ ताकि जो Proportions लाइन है वो पर्सपेक्टिव को फॉलो करें। तो आप देख सकते हैं कैसे मैं बॉक्स को ड्रॉ कर रहा हूँ, और जैसे हमारा फेस जिस angle में है उसी angle में मैं बॉक्स को भी ड्रॉ कर रहा हूँ। तो आप बॉक्स ड्रॉ करने की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। अगर आप हेड ड्रॉ करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप अलग-अलग angle में बॉक्स ड्रॉ करना भी प्रैक्टिस करिए। तो अब मैं सिंपली इस बॉक्स के अंदर एक सर्कल ड्रॉ करूँगा, और जैसे हमने शेप्स में सीखा था कैसे हम एक हेड का शेप बना सकते हैं सिंपल शेप से। और अब आप देखेंगे मैं Proportions लाइन ड्रॉ करूँगा। ये नोज़, ये लिप्स, और ये देखिए तीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो रखा है। यहाँ पर आईज प्लेस होंगी। मैं आई अभी ड्रॉ नहीं कर रहा, बस आपको दिखाना चाहता हूँ मैं कैसे आपको बॉक्स के अंदर हेड ड्रॉ करना है ताकि आप इजीली किसी भी angle में ड्रॉ कर सकें। और ये देखिए मैंने सिंपल शेप से ही ड्रॉ किया है। और जो Proportions लाइन है आपको ध्यान देना है, जो एक्सटेंड करेंगे तो वो पर्सपेक्टिव को फॉलो करना चाहिए। और अभी मैं एक हेड ड्रॉ कर रहा हूँ जो नीचे फेस कर रहा है। तो आप देख सकते हैं जो प्लस साइन को जो है मैंने एकदम इक्वल रखा है। तो प्लस साइन जो है इसकी एडजस्टमेंट कर सकते हैं आप ताकि आप अलग-अलग angle में बना सकें। अगर आप शेप्स, Proportions और पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखते हुए फेस ड्रॉ करेंगे तो आपके फेसेस जो हैं थोड़े एस्थेटिक लगेंगे, अच्छे से बनेंगे। जैसा आप देख सकते हैं अभी मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, सिंपली ड्रॉ कर रहा हूँ, मैं कुछ ध्यान में नहीं रख रहा, तो फेस जो है हमारा थोड़ा वियर्ड बनेगा।
पर इसी फेस को हम इरेज करके अगर अच्छे से ड्रॉ करें और हम Proportions का ध्यान रखें और पर्सपेक्टिव लाइंस का ध्यान रखें, तब आपके जो फेसेस बनेंगे वो काफ़ी अच्छे बनेंगे। ये देखिए, मैं अब फॉलो कर रहा हूँ पर्सपेक्टिव लाइंस को और Proportions को, और जो अभी मैं हेड बना रहा हूँ वो दिखने में ज़्यादा अच्छा लगेगा। आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल शेप्स मैंने यूज़ किए हैं, पर फिर भी काफ़ी सही लग रहा है फेस जो मैंने ड्रॉ किया है। और इसकी जो Proportions लाइन है आप देख सकते हैं दो डायरेक्शन में जा रही है। और अब हम कुछ फेसेस ड्रॉ करेंगे अलग अलग डायरेक्शन में, तो आप भी मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं इस, इनको ड्रॉ करने की। तो मैं मोस्टली हर किसी के लिए बॉक्स ड्रॉ करूँगा पहले, और बॉक्स ड्रॉ करना काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए भी अगर आप ड्रॉ करें, क्योंकि आपको फिर Proportions और पर्सपेक्टिव का एक साथ आपको ध्यान में रहेगा। तब आप फ्री हैंड ड्रॉ करते हैं फेसेस को, तब आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी उससे। जो मैंने अभी तक आपको बताया वो काफ़ी बेसिक नॉलेज है, और मैंने देखा है काफ़ी बिगनर आर्टिस्ट जो होते हैं वो इन्हीं चीज़ों को स्किप कर देते हैं क्योंकि उन्हें शायद बोरिंग लगता है काफ़ी। पर अगर आप अपने बेसिक्स को क्लियर नहीं करेंगे और उसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो अगर आप एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट बनना चाहते हैं तब आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। और मैं ये बात सिर्फ बोलने के लिए नहीं कह रहा, मैंने ये खुद अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस किया है और जो मैंने गलतियाँ की हैं मैं नहीं चाहता कि आप भी वही गलती करें। मैंने भी कभी बेसिक्स की प्रैक्टिस नहीं की तो मुझे इम्प्रूव होने में भी, प्रोफेशनल बनने में भी काफ़ी टाइम लग गया। अगर मैं स्टार्टिंग से अगर बेसिक्स को अपने क्लियर करता तो मुझे शायद कम टाइम लगता है एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट बनने में। और अगर आपके बेसिक्स क्लियर हैं तो आप कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं और अपनी imagination से ड्रॉ कर सकते हैं, तो आपके पास जो काम की अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो भी ज़्यादा आएंगी। फॉर एग्जांपल 2019 के एंड में मुझे मेरी लाइफ का सबसे पहला प्रोफेशनल काम मिला, जो कि था बुक के लिए इलस्ट्रेशन ड्रॉ करना। सारी इलस्ट्रेशंस मुझे imagination से ड्रॉ करनी थी और जो ऑथर डिस्क्रिप्शन देते थे उनके हिसाब से मुझे Drawing करनी होती थी। तो मैंने उस टाइम पे काफ़ी स्ट्रगल किया, you know heads draw करते हुए, बॉडी ड्रॉ करते हुए। मैंने रियलाइज़ किया अगर मैं इन चीज़ों की प्रैक्टिस पहले करता तो मैं काम को और जल्दी निपटा सकता था। और मैंने काफ़ी प्रैक्टिस की फिर बेसिक्स को क्लियर करने की, समझने की, और जो भी मैंने प्रैक्टिस की, जो भी मैंने नॉलेज हासिल की उस टाइम, तो वही सब नॉलेज मैंने इस वीडियो में आपको देने की कोशिश की है। और आपको भी बस ये वीडियो देखना नहीं है, आपको प्रैक्टिस करनी है साथ-साथ। बिना प्रैक्टिस के आप इम्प्रूव नहीं कर पाएंगे। और जो भी मैंने इस आर्ट क्लास में आपको बताया है वो सारे पॉइंट्स आप अगर प्रैक्टिस करेंगे खुद डेली तो आप काफ़ी इम्प्रूव कर सकते हैं।
और जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे आप इम्प्रूव होंगे, फिर आपको ये गाइडलाइंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसको इरेज कर देंगे, फिर आप फ्री हैंड भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो ऐसे ही इम्प्रूव किया जाता है आर्ट में। अगर आपने रिसेंटली स्टार्ट किया है प्रैक्टिस करना, तब आप रेफरेंस इमेज का यूज़ करिए। आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं heads इन डिफरेंट डायरेक्शन, या पिंटरेस्ट जैसी वेबसाइट पर आप सर्च कर सकते हैं। पर जब भी आप रेफरेंस को देखें तो उसको एकदम एग्जैक्टली कॉपी करने की कोशिश मत करिए, उसको समझिए कि जो शेप्स हैं वो कैसी हैं, उसको सिंपल शेप्स में कैसे हम बना सकते हैं। जो हेड अगर सामने देख रहा है या साइड में देख रहा है तो आप देखिए जो Proportions लाइन है वो कैसी है, कैसे फेस को आप Proportions लाइन में डिवाइड कर सकते हैं। और अगर हेड 3/4 क्वार्टर व्यू में है तब आपको पर्सपेक्टिव उसमें अप्लाई करना है, ठीक है। आपको जो सामने दिख रही होगी चीज़ वो आपको बड़ी दिखेगी, जो आपको थोड़ा दूर होगी आपकी नज़रों से वो आपको छोटी दिखेगी। तो इन सब बेसिक चीज़ों को, इनको बेसिक इसीलिए कहा गया है ताकि आप हर किसी चीज़ पर आप अप्लाई कर सकें इनको। तो ये सारी नॉलेज आप हर किसी हेड पे अप्लाई कर सकते हैं। और काफ़ी सारे बिगिनर आर्टिस्ट की ये भी दिक्कत रहती है कि उनसे फेशियल फीचर्स अच्छे से नहीं ड्रॉ होते। तो एक हेड ड्रॉ करते हुए फेशियल फीचर्स आपका सबसे एंड पॉइंट है जो आपको टैकल करना है। तो सबसे पहले आपको शेप्स देखनी है, उसके बाद आपको Proportions देखने हैं, फिर पर्सपेक्टिव, फिर आपको जेस्चर्स में ड्रॉ करना है। तो मैं आपको सिंपली बता देता हूँ कि आप सिंपल शेप्स में कैसे फेशियल फीचर्स ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आइज़ में ड्रॉ कर रहा हूँ और आइज़ के लिए मैं सिंपल ओवल शेप में ड्रॉ कर रहा हूँ और आईब्रो के लिए जस्ट लाइन। आईब्रोज आपको थोड़ी थिक बनानी है और थोड़ी कर्व्ड बनानी है। और नोज़ के लिए देखिए दो पॉइंट मैंने दिए हैं, बस दो पॉइंट, दो डॉट। और लिप्स बनाने के लिए एक बो जैसा शेप दिया है और उसके नीचे एक कर्व्ड लाइन ड्रॉ किया है। सिमिलरली अगर आपको 3/4 क्वार्टर व्यू में बनाना है तो आईब्रोज के लिए आप देख सकते हैं कितना सिंपल शेप मैंने यूज़ किया है। और ये पर्सपेक्टिव मैं बना रहा हूँ मैं, तो लेफ्ट वाली जो आई है वो छोटी बनेगी और राइट वाली बड़ी बनेगी। तो पर्सपेक्टिव का फंडा तो आपको क्लियर हो गया होगा। और सिमिलरली जो PROFILE व्यू में सबसे सिंपल होता है PROFILE व्यू में फेस ड्रॉ करना। आप देख सकते हैं कितने सिंपल शेप्स में मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, ईजिली आप ड्रॉ कर सकते हैं। अभी ये थोड़े कार्टूनी लग रहे हैं, इसमें थोड़े फेशियल फीचर्स हम ऐड कर देंगे, जैसे हेयर, आईब्रोज और चिन, ये सब। तो आप देखेंगे फेस आप ड्रॉ कर सकते हैं imagination से। ये सब कुछ मैं imagination से ड्रॉ कर रहा हूँ, इसके लिए आपको रेफरेंस इमेज की क्या ज़रूरत है। तो कॉम्प्लेक्स चीज़ों को सिंपल वे में ड्रॉ करना थोड़ा टफ रहता है, इतना इजी भी नहीं है, पर प्रैक्टिस के साथ आप इजीली ड्रॉ कर सकते हैं इसको, स्टाइलाइज कर सकते हैं फेस को, कार्टून ड्रॉ कर सकते हैं, अपनी कॉमिक्स बना सकते हैं और कॉन्सेप्ट आर्ट आप बना सकते हैं। तो मतलब लिमिट ही नहीं है आपकी क्रिएटिविटी जो अनलॉक होने वाली है अगर आप अपने बेसिक्स को क्लियर करते हैं तो। तो सिंपल शेप्स अगर आपको बनाना आ गए तो कॉम्प्लेक्स चीज़ें बनने में टाइम नहीं लगती।
और अभी मैं कुछ और heads आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगा अलग-अलग angle में, तो आप इसको भी प्रैक्टिस कर सकते हैं ड्रॉ करने की। और इसमें आपको फेशियल फीचर्स आपको बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में मैं बना के दिखाऊंगा ताकि आप imagination से भी ड्रॉ कर सकें। और imagination से ड्रॉ करने की आपको थोड़ी आदत बनानी होगी ताकि आप अपने आर्ट्स को और ज़्यादा बेहतर इम्प्रूव कर सकें। और ये हेड ड्रॉ करने का बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। वैसे तो मैं ये सब ड्रॉ नहीं करता, अ, मैं डायरेक्टली ड्रॉ करता हूँ, फेशियल फीचर से स्टार्ट कर देता हूँ मैं। और एक टाइम के बाद जब आप काफ़ी प्रैक्टिस कर लेंगे इन चीज़ों की, बेसिक्स की, तब आपको भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये आप सर्कल बना रहे हैं फिर उसको डिवाइड कर रहे हैं, वो आपको अपने आप आ जाएगा। तो जैसे मैंने आपको फेशियल फीचर्स बताए थे, बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में मैं ड्रॉ करूँगा ताकि आप भी अच्छे से इसको फॉलो कर सकें।
इस Class का ये आखिरी हेड है जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ और इस Class को अब मैं रैप अप कर देता हूँ। इस Class के स्टार्टिंग में आपको मैंने शेप्स के बारे में बताया कि कैसे आपको हेड को शेप्स में देखना है और कैसे शेप्स में डिवाइड करना है। फिर हमने बात की Proportions की, हेड के क्या Proportions होते हैं, और फिर हमने बात की पर्सपेक्टिव की कि हेड को आपको पर्सपेक्टिव में कैसे देखना है, Proportions लाइन को कैसे पर्सपेक्टिव में ड्रॉ करना है। और फिर हमने बात की जेस्चर्स के बारे में कि कैसे आपको शेप्स, Proportions और पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखते हुए जेस्चर्स ड्रॉ करने हैं, जिसकी हेल्प से आप हेड को किसी भी डायरेक्शन में ड्रॉ कर सकते हैं। तो इस आर्ट Class में बस इतना ही। I hope आपको इससे ज़रूर कुछ सीखने को मिला होगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे ही आर्ट वीडियोस, ट्यूटोरियल्स और आर्ट Classes आपके लिए लाता रहूं, तो इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। टिल then take care और आर्ट करते रहिए।